दोस्तों, आप लोगों को राज कपूर के डायरेक्शन में बनी हुई फिल्म यानी कि भैया हिना का वो गाना याद है कि नहीं? देर न हो जाए कहीं, देर न हो जाए, आ जा रे देख मेरा मन घबराए, देर न हो जाए कहीं, देर न हो जाए। तो भाई ये गाना इस वक्त मुझे बिल्कुल फिट बैठता नजर आ रहा है बॉलीवुड के अनसंग वॉरियर यानी कि भैया वर्सेटाइल सुपरस्टार Ajay Devgan की आने वाली मच अवेटेड फिल्म Singham के पार्ट थर्ड के ऊपर। दोस्तों, इस फिल्म का मुझे जितना बेताबी से इंतजार है, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को भी इस फिल्म का बहुत ही बेताबी से इंतजार होगा। अब देखिए, इस फिल्म का रिलीज डेट काफी करीब आ चुका है और इस फिल्म को लेकर अभी तक केवल हवा हवाई बातें ही कही जा रही है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। इस फिल्म को लेकर ऑफिशियली इस फिल्म के मेकरों ने तो ये घोषणा कर दी है ये बात कि ये फिल्म दीपावली के दिन सिनेमा घरों में रिलीज होगी, भाई भूल भुलैया के पार्ट थर्ड के साथ। यानी कि भैया इन दोनों फिल्मों के बीच में बॉक्स ऑफिस पर होगा महामुकाबला। लेकिन इस महामुकाबले की तैयारी इस वक्त जिस तरह से देखने को हमें मिल रही है Singham के पार्ट थर्ड के माध्यम से, उसको देखने के बाद मैं थोड़ा सा सोच में पड़ गया हूं कि भैया आखिर में इस फिल्म के मेकरों के दिमाग में चल क्या रहा है। एक तरफ भूल भुलैया का पार्ट थर्ड जो है वो अपना क्रेज बनाने के लिए, अपनी पकड़ बॉक्स ऑफिस पर मजबूत करने के लिए डे बाय डे अपने फिल्म से जुड़े हुए अपडेट दर्शकों को देते जा रहे हैं। और मुझे तो ऐसा लगता है कि भैया भूल भुलैया के पार्ट थर्ड के मेकरों को इस बात पर यकीन है कि भैया अगर हम लोगों ने अपनी पकड़ आज से ही बॉक्स ऑफिस पर मजबूत कर ली तो हो सकता है कि भैया Singham के पार्ट थर्ड के लिए बॉक्स ऑफिस की राहें मुश्किल हो जाएंगी। और ऐसा हो भी सकता है मेरे भाई। देखिए, नेगेटिव में बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन इस वक्त जो स्ट्रेटेजी हमें देखने को मिल रही है Singham के पार्ट थर्ड की, वो थोड़ी सी स्लो और थोड़ी सी सुस्त है मेरे भाई। आप लोगों ने इस फिल्म की घोषणा कर दी, लेकिन अभी तक आप लोगों की तरफ से इस फिल्म से जुड़ा हुआ कोई नया अपडेट लोगों के बीच में मिला ही नहीं, आप लोगों ने छोड़ा ही नहीं। अब देखिए, अ, भूल भुलैया के पार्ट थर्ड का दो पोस्टर बैक टू बैक कल और आज लॉन्च किया जा चुका है और इस पोस्टर के साथ यह खबर भी फैला दी गई है कि इस फिल्म का पहला टीजर कल लॉन्च किया जाना है। अभी तक इसकी ऑफिशियली घोषणा नहीं की गई है। मुझे तो ऐसा लगता है कि भैया हो सकता है कि यह खबर, अ, बस हवा हवाई साबित हो, यानी कि ये टीजर हो सकता है कि कल ना आए, क्योंकि अगर इस टीजर को कल आना होता तो भैया इसका हाइप क्रिएट करने के लिए इस फिल्म के मेकर आज से ही भैया तूफान मचा देते सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कि कल इस फिल्म का टीजर लॉन्च होने वाला है। हो सकता है कि डे लाइट रात को देरी में हो सकता है ये घोषणा कर दी जाए, लेकिन अभी तक तो वो खबर मेरे सामने नहीं आई है। लेकिन हाँ, खबर तो आ रही है कि कल सरप्राइजिंग एलिमेंट दर्शकों को देखने को मिलेगा भैया सिनेमा घरों में देवरा के साथ में। और भैया अगर ऐसा होता है तो मुझे ऐसा लगता है कि भैया कहीं ना कहीं हावी होगी एक तरह से भूल भुलैया की पार्ट थर्ड किसके ऊपर, तो भैया सिंघम के पार्ट थर्ड के ऊपर। अब इस फिल्म को लेकर एक और बहुत बड़ी अपडेट हम लोग के सामने आ गई है कि भैया इस फिल्म का ओटीटी प्लेटफॉर्म कौन सा होने वाला है, यानी भैया भूल भुलैया के पार्ट थर्ड को किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया जाएगा, उसको लेकर हिंट भैया आज जो पोस्टर जारी किया गया ना उसमें दिया जा चुका है कि भैया इसके ओटीटी प्लेटफॉर्म के जो पार्टनर है ना वो नेटफ्लिक्स है। और अगर नेटफ्लिक्स का नाम जुड़ गया है इस फिल्म के पोस्टर के साथ तो भैया ये बात अनऑफिशियली आप पक्की मान लो कि ये फिल्म जो है वो सिनेमा घरों में रिलीज होने के बाद लगभग लगभग तीन महीनों के बाद आउट कर दी जाएगी भैया ओटीटी प्लेटफॉर्म यानी भैया नेटफ्लिक्स के ऊपर। तो भाई एक एक करके अगर भूल भुलैया के पार्ट थर्ड के मेकर अपने फिल्म से जुड़ी हुई जानकारियों को दर्शकों के बीच में फैला रहे हैं तो भैया क्यों खामोश बैठे हैं सिंघम के पार्ट थर्ड के मेकर? भाई उनको भी तो आगे आना चाहिए और अपनी फिल्म से जुड़े हुए अपडेट्स को लोगों के बीच में रखना चाहिए कि हाँ हमारी ये फिल्म रिलीज होने वाली है दीपावली के ही शुभ अवसर पर। अभी तक इस फिल्म को लेकर ऐसी कोई बड़ी अपडेट हम लोगों के सामने नहीं आई है जिसको देखकर हम ये बात कहें कि भैया Ajay Devgan भी अपनी पूरी टीम के साथ मिलकर दावा ठोक रहे हैं सिनेमाघरों में। तो भाई थोड़ी सी मायूसी हो रही है सिंघम के पार्ट थर्ड को लेकर के भैया क्यों इस फिल्म के मेकर थोड़ी सी खामोशी बरत रहे हैं भैया अपने फिल्म को लेकर। वैसे आप लोग मेरी बातों का बुरा मत मानिएगा, मैं चाह रहा हूं कि भैया सिंघम के पार्ट थर्ड के जो मेकर हैं वो भैया मजबूती से सबके सामने आए और ये बात कहें कि भैया होगा मुकाबला और बहुत ही तरीके से होगा, बहुत ही जबरदस्त तरीके से होगा और जो Ruhi Baba है ना उनको जवाब मिलेगा। पावरफुल एक्शन से भरपूर फिल्म यानी कि भाई सिंघम के पार्ट थर्ड से। तो अब देखते हैं हम लोग कि भैया जब इस फिल्म से जुड़े हुए इतने सारे अपडेट हम लोग के सामने आ रहे हैं भूल भुलैया के पार्ट थर्ड की टीम के द्वारा, तो भैया इसको देखने के बाद अब सिंघम के पार्ट थर्ड की टीम अपना पीआर स्ट्रेटेजी किस तरीके से तैयार करती है और कैसे अपने फिल्म का प्रमोशन दर्शकों के बीच में करती है। तो भाई मुझे तो उस क्षण का बहुत ही बेताबी से इंतजार है और मुझे ऐसा लगता है कि भैया कि अनसंग वॉरियर Ajay Devgan के दीवाने भी ये बात चाह रहे होंगे कि जल्द से जल्द इस बात की घोषणा कर दी जाए कि भाई इस डेट पर इस फिल्म का पोस्टर, टीजर, मोशन टीजर और उसके बाद भैया ट्रेलर लॉन्च किया जाएगा। अब रिलीज डेट ज्यादा दिन नहीं बचा है। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि viral news junction सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।